ट्रेनिंग के एक साल बाद दिवाली के लिए घर आया था मॉम मॉम जोर से दर्वाजा ठोक टीवी देख रहे होंगे बीस से केंड से तो तो मेरा फेस चेक कर रहे हो इतनी देर मैं तुम्हे सवाल याद कर लेती वेस्ट ओफ टाइम कौन हो तुम थीरन कब से बीट कर रहे हैं बेटा आओ मेश पड़ उस वाले टीचर की बेटी है कुछ तिम पहले ही शिफ्ट हुए है बाईया आप मेरा मेकप किट लाए मत्रभी कहीं की क्यों नहीं लाएगा ड्यूटी तो जोइन करने दे तुझ आकर फ्रेश हो जा मैं खाना लगाती हूँ मुझे लगा तू एक दम हुजलेस है पढ़ाय बदल नहीं होगी रूम तो काफी अच्छा सजाया है यह मैंने नहीं प्रिया ने किया अच्छा काफी पढ़ा को लगती है बीस सेकेंड भी वेजने करना चाहती है आये इसके पढ़ाय कर रही क्या पढ़ना चाहती है पर उ मैं तुमको कोई स्टोरी सुना रही हूँ पुलीस से पंगल लिती है खड़ू उस कहीं के चलनो टंकी बदमाश रिंगा रिंगा ओज़ेस पॉपेट पुला फोज़ेस आहिशा ओविशा और मैं पडोसियों से मिलकर आता हूँ सॉस्वाई रिंगा है गिए थे आड़ से मिलकिे मटला आता हैं और यृथ सब्सेश्वाई नहीं आफ। अरे सुनतो क्या है कुछ नहीं तुम बात करना चाहते थी तो सोचा बात कर लो पापा से बात कर रहा हूं स्वीच सेस वह अपनी पड़ोसन है ना प्रिया हा भाई उसका क्या वह ना मेरे इश्क में पड़ा गई है शेर में लड्डू बटवाओं तुम्हें तो नहीं है ना जाने दे मुझे भी है मेरी हेल्प कर दो ना प्लीज मैं तेरी बहन हूं कोई ब्रोकर नहीं और कोई नही मिला क्या अरे ऐसे काम के लिए दोस्त एक दम सही होते हैं रहने दे यार मुझे अपना काम नी बिगडवाना इधर देख आई यूर फ्रेंड इट इक्वल्स टू बिग ब्रदर्स या फिर चार छोटे भाई जब प्यार की बात हो ना तो मैं हंड्रेट ब्रोकर्स के बरा इस बात बता कुछी दिनों में तु डीएश्पी बनने वाला है और लड़की का पीछा करते हुए गिल्ट शिल्ट नहीं हो रहा है गुड़ बॉई कलको अगर तु कमीशनर बन जाया है कोई बड़ा मिनिस्टर क्यों ना बन जाया है जब तक लड़की पट ना जाया उसक जो नहीं होता और क्या सालों से सुभाय शाम भगवान के सामने दिया जलाती है पर रिजल्ट का दिया है कि जलता ही नहीं है यह जमान पुझा पाड़ से कोई पास नहीं होता उसके लिए पढ़ाई करनी पड़ती है अगर पढ़ाई करने से ही पास हो जाते ना तो भगव खूम घूम के रटता रही हो ये मैच है हिस्ट्री नहीं समझी जितना सीरियसली और किताब दरही है ना अश से जाधा सीरियसली तो तू से पढ़ रहा है मैं उसे मैं तो रिक्वेस्ट पर रिक्वेस्ट माने जा रहा हूँ पर वह भाव ही दे रही जो ए बिल्ली का खेल खेल रही है दिखाता हूं उसको मैं तो बैल हूँ तु तो इस्कूल बैल है जो हर गंडरे बस दाने पर है थैंक्यू अँटी डिउटी कब से जोइन करनी है फील्ड ट्रेनिंग खत्म होती ही तुमने सिविल एक्जैम्स में टॉप किया और एक यह है मेरी नलायक उल्लू की पट्ठी ग्रैंट सेलियर शिक्षत की बेटी छे बार फेल हो जाए तो नाक पटने वाली बात है अगर इस साल भी पास नहीं होई तो अंगूठा चाप शिक्षा मंत्री से इसका ब्या करवा दूँगा बस अंकल इतनी जल्दी क्या है मुझे एक चांस दीजिए बेटा मैं अपनी बेहन को पढ़ाता था ना सर तो सोचा कि प्रिया को भी पढ़ा सकता हूँ ताकि वो पास हो जाए बेटा इसकी बंजर बुद्धी में ग्यान के फूल खिलेंगे क्या पापा इसकी ट्यूशन की जरुवत नहीं है मैं खुद पढ़के दिखा दूँगे प्लीज, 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 प्ली पापा हमें राहुल का ओप्रेशन कराना होगा हम पुरी कोशिश करेंगे देरे चे रखो भावी, सब ठीक हो जाएगा नहीं, ये क्या हो गया उनका बहुत बुरी तरह से एक्सिडेंट हो गया है हम बचानी सके कैसे जी पाऊंगी मैं फेल होने की वज़े समझ में आ गई इतना थेज टीवी चलाएंगे तो कैसे फोकुस करेगी सॉरी बेटा चिस्रा बहल, घर पर हो बापरे, ओपरेशन सक्सेस्फुल होगा ना बेटा, मेरी बीवी तो पड़ोसन के घर टीवी देखने चली गई वो सीरियल में राहूल की कंडिशन बहुत खराब है उसका आगे क्या होगा मुझे भी देखना है खीके लेकिन दर्वाजा बंद कर लेना और टीवी का वोल्यूम कम रखना थेंक्यू बेटा स्वीटावट सिस्टर क्या बाद है एक मेकप के चला के दूँगा अगर कड़क चाई पिलाएगी तो प्यारे बच्चो एक सेकेंड भी किताब से नजर नहीं अटनी चाहिए कॉंसंट्राइट साइड आटिस्ट आउट मेरी फोटो क्यों खीची और मुझे आग क्यों मारी मैं पापा को बुलाओ बुलाओ क्या यूजलेस इस जनम में कभी पास नहीं हो सकती इससे अच्छा होगा आई लव यू बोल के लाइफ सेच कर ले पापा क्यों चुला रही हो प्रिया इसी से पूछो ना इसने मारा क्या हुआ बेटा इसे ताज महल पे ऐसे लिखने के लिए आ था और उसने ये लिखा है पिछले एक्जाम में एक्जाक्ली यही लिखा था और पापा ने मुझे टू पॉइंट फाइव नंबर दिये थे हैं कि नहीं इसने मुझे आखे दिखाई पर तू मत डर ना लगे रहो पापा मास्तर जो कह रहे हैं वो करो तूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्बदूम्दूम्दूम्दूम्दूम्दूम्दूम्दूम्दूम्दूम्दूम्दूम्दूम दोलो में वोलो najाज तुछ पेल आप करो जोर आपक जहीं एप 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 एपगें एक टिंए एक टिंए एक टिंए हेए प्लीज आज ओफ दे दो घर के चुले चौके से बचने के लिए मैंने पढ़ने का ड्हों किया था पर ये तो उससे भी बुरा है थोड़ी दया दिखा दो कितनी क्यूट हूं है प्लीज तो फिर पढ़ाई करने के लिए किसने का सिर्फ लव करो डालिंग आई लव यू बोल डाल आजाद कर दूंगा नो वे चल जा कितने ही धीट है तूंगा मुझे घुसा आगया ना तो सर फोड़ दूंगी ठेक है आई लव यू कैंसल एक किस से काम चला लूँगा मैं पहले म यह तुम्हारा सौरी बोलने का तरीका है पापा से पोच्छती हूं ठीक है जाए ताज महल शारुखाने बनाद ना ममी ने ट्रेनिंग पर जाने के लिए पैकिंग करने को कहा है ज्यादा खुश्मत हो ट्रेनिंग पास में है बीच-बीच में आता रहूंगा फिल ट्रेनि की ड्यूटी देनी होगी अगले साथ दिन क्रिमिल्स के पोस्ट चेक करने होगी फिर राइटर बन के कंप्लेंस लिखनी होगी ऐसा की ड्यूटी कर स्टेशन मेंटिनस सीखना होगा इंस्पेक्टर बन के उनके काम का आज इन्वेस्टिगेशन करने के प्रॉस्स को समझना होगा ट्राफिक खावलदार से लेगे डियस्पी तक के सारे गाम करने होगे कॉलेज इस्ट्रिवेंट से सर दोनों के ओंदेश्पर्ट मौत हो गई दोज देना सर ऐसा तो होना ही था दोनों के दोनों एडलाइट बन करें चला रहे थे जूट बहुता है एडलाइट अन थी लाइट फूटने पर ऑक्सिजन अंदर जाएगा और टंग्स्टन जल जाएगा मुतुर्ट में इसका जिकर करना है यह एनराई मुडर केस है डॉग स्क्वैड ने पूरे घर को चेक किया है डेट बड़ी यहां नहीं है सर क्बसित सिर्देषण फिलाई फ्टिय्स शड़िपस् dances सर यह जगह खुदवानी होगी गुट और अगले संडे को रेंजर्स की क्लास तुम लोगे ठीक है लोकाट्स प्रिंसिपल अथ एक्सचेंज जब दो पार्टिकल्स आपस में टकराती हैं एक पार्टिकल के कंपोनेंट्स दूसरे पार्टिकल में हैं कंप्लेंट के लिए पेपर बीट डूडी पर रिश्वत मांगना हमारे डिपार्टमेंट के छवी धुमिल कर रहा है सर, एक्यूज के लिए खाना, स्टेशन का मेंटेनेंस, भूखर्ताल पर बैटे पॉलिटिकल पार्टि के वकर्स को अरिस्ट करने पर उनके लिए बिरियानी इन सब में साल का तीन लाख रुपय जाता है अगर आप इन सब का इलाज कर सकते हैं, तो हम रिष्वत की तरफ देखना बंद कर देंगे जिन के पास है उनसे ले लो, और जिन के पास नहीं होना जाने दो दिरियानी खिलाने के अलावा लावा लाएन ओर्डर मेंटेन करना है मेल थैंक्स स्वीट सिस्टा आदत कुछ जादा नहीं हो रही है, हेल्थ के लिए हानी का रख है प्यारे बच्चों, जा के दिधी की हेल्प करो चाय बनाने में ओके भाहिया, चलो पढ़ाई से चुटे मली बहुत नाटक कर लिया, पढ़ाते पढ़ाते थक गया हूं मसाज करो ना भूल जाओ, तो ठीक है, पापा को वाईल अभी वाली बात पताता हूं अंकल, यह फॉस्ट और लास्ट टाइम है अहा, लगे हाथ कमर भी दभा दो अभी गाना भी हो जाता, तो कितना अच्छा होता ही, उसे मन देखना ए, नीचे होते ही न, तोपटाई कर दुआ क्या, नोटबुक्स में तुमने ड्रॉइंग्स भरके रख्यू हूई है ओ, तो मेरी मुसिंग फोटो यहां है वो पुलिस वाला बुद्धू है, I love you शैतान की बच्ची, वहाँ पापा के नाम की धमकी, यहाँ I love you वाले चुठे पापा को कंप्लेंड करना अलग मैटर है लव कंफेस करना अलग नाटी कहीं की? तुम डबल नौटी हो मेरी परस्नालिटी और बातों पर पेसल गई ना, है ना तो फिर? फिर्स टाइम जब तुम्हारी फोटो देखे तो फिर इतना टॉच्चर किसले? फॉर फ़न लुक्स में तो तुम पास हो गए क्यारेक्टर सर्टिफिकेट भी तो चाहिए था ना वेट कराने के लिए सौरे बोल यहां ऐसे ही सौरे बोलते हैं क्या? नौक करना चाहिए था ना आपी ने तो कहा था जैसा कहें वैसा करो प्यार का उठता धुआ पूरी दुनिया ने देखा और हमें खासी तक नहीं आई जानू? जानू? कुछ बोलो तो सही हे बात करने को कहा था उसके लिए तो उमर पड़ी है मुझे तो कुछ चाहिए नहीं दूंगी ऐसी बात है? देख मैं क्या करता हूँ मैं पुलीस का बुला दोगी हाँ पुलीस का बाप भी मुझसे नहीं पहुचा सकता तुझे थीरू तुमने प्रामस किया ना कि तुम कभी नहीं बदलोगे और मुझे कभी नहीं जाटोगे और नहीं जगड़ा करोगे मैं करूँगा एक बात बताओ तुम्हें मैं स्यादा पसंद हूँ या माँ तुम मोरतों के फास और कोई सवाल नहीं होता है क्या थीरू एक बात कहूँ कहूँ आई लव यू आई लव यू टू तुमसे भी स्यादा आच्छा थीरू तुम हमेशा मुझे ऐसे ही प्यार करोगे ना हमेशा तमिलाडू पुलिस डिपार्टमेंट में तीस नए डियस पी ने आज से ड्यूटी जॉइन की है तुटी कॉरन तीरपूर में डियस पी थीरू ने चार्ज संभाला है उन्होंने मेरे बच्चे को किड्नाइप कर लिया है सुल उसे छोड़ने के लिए दस लाख रुपए मौंग रहे हैं प्लीज मेरे बच्चे को बचा लीजिए कर दोड़ने लिए झाल झाल कर दो कि झुझ झुझ झॉझ। guilt कि यह ज़ा है वो डियस्वी का बच्चा इतने समझाने के बाद भी मेरे आदमी पाहत उठाया वो एक मेले की नहीं सुनेगा ए तुमेरे बारे में जानता नहीं है क्या है इतने इज़त काफी है अखबार में फोटो छपवा कर सूपर कॉप बनना चाहते हो यह प्रोटोकॉल फॉलो नहीं करता सर एंकाउंटर गरने के लिए लेम एक्सक्यूस देटाएं सब पिछले हफ़ते एक लड़की ने ऑफिस से घर जाने के लिए आटो पकड़ा ड्राइवर और उसके दो दोस्तों ने उसका मूँ बादा और सरी से उसका हाथ तोड़ा उसे जाड़ियों के पीछे ले जाके उसका रेप कर दिया उसके बाद जखमी हालत में उसे 10 किलो उनके सामने वो खूब केड़ गड़ाई फिर भी उसका गला काड़ दिया और वो तीन कुत्ते किसी तरह मैंने उन्हें धून निकाला अब पताई ये क्या करना चाहिए था उनके साथ तुमने क्या किया दरवाजा खोलिए हाईविय पे हमारी गारी का एक्सिडेंट हो गया है बच्चे के सर से खून बहरा है सर फिलीज दरवाजा खोलिए एम्मिलेंस को बुलाईए और हमारी मदद कीजिया सर दरवाजा तोड़ते है दून हाँ दूनलुओ तो गुमूटी पुंडी में भी ऐसे वारदात को अंजाम दिया गया था जिसका कोई सुराग नहीं मिला चनता में बुरी तरह से दहशत फैली होई है उन लोगों को पुलीस कब पकड़ेगी रिष्तिदार पडोसी सब एक दूसरे को शक्की नजर से देखने लगे हैं सर्क कोलोनी के सभी लोग बारी बारी से टोली बना के पहरा देते हैं घर से निकलने में भी डर लगता है पुलीस कोई परवा नहीं कर रही है इस केस को इन्वेस्टिगेट करने वाले चोला वरम के इंस्पेक्टर सत्या ने भरुसा जताया है कि मुझरिम जल्दी ही पकड़े जाएंगे प्रिया इंस्पेक्टर सत्या नमस्ते ये गर की चापी है पैंक्यू ये सारे खेत इंस्पेक्टर के पुष्टानी जमीन है वो जो घर देख रहा है वही रहते है यहां पर कितना सुकून है है और घर भी बहुत अच्छा है मुझसे भी अच्छा है हां बिल्कुल थीज़ थो थोड़ा और उबर यह यहां पर लगा देख चीक है कैसा है दामाद का घर मेरे पैरेंट्स नमस्ते कॉफी नमस्ते सर्ण बहुती सुदर घर है थैंक्स बीएसपी ओफिस के ऊपर वाले घर में और ओफिस अज़ रह रहे है इसलिए इसे फैनिल किया इसी बात के लिए तो थैंक्स कहा है वो घर तो इनके लिए ओफिस ही बन किया था है मो क्यो लटका रखा है डॉल दिलाने का प्रॉमिस पूरा नहीं किया सिर्फ इतनी सी बात रुको यह लिटल लाइन तुम हो और यह शेर मैं हूँ एक गेम कहले अब चलते हैं फॉर्मालिटी मत करना कुछ चाहिए होगा तो कॉल कर लेना ठीक है प्रिया ठीक है सत्या कल सारे आफिसस को कॉल कर लेना ओके सर्थ सुना है नए डिएस पी आए है आपके बारे मेंने बहुत सुना है आपके साथ काम करके बहुत अच्छा लगेगा तैंक यू सार लोकल लीडर और तैसलदार से मिलना चाहूंगा मीटिंग औरेंज करो पेंडिंग केसिस की पेंडिंग क्यों है कोई अक्षिन क्यों नहीं लिए हमने इन्वेस्टिगेट किया फिंगर्प्रिंट्स के अलावा और कोई सबूत नहीं है नया गैंग था या पुराना या फिर कोई अकेला इंसान अब तक डिसाइड नहीं कर पाए और भी कई केसिस थे इसलिए फॉलो अच्छा बताओ तुम्हारी सुंदर्था का रास क्या है यह मलाईदार काल रसीले होंट हिरनी जैसी आखें तोते जैसी नाक ए भी त्हीरो तुम तो मेरे कुछ लाने बाले थे ना काहले है यहां मिरमेंस के साघे में गोते लगा रहा हूं और तुम आपक नहीं चाहिए तुम्हारी सौरी दर्वाजा खोलिए सर आइवे बबारी गाली के एक्सिडेंट हो गया है दर्वाजा खोलिए खोलिए दर्वाजा बजुआ मैं फोलिए बेटी सिदो सिदो बही आओ दो बोडिस और है सर जानवरों की तरह हमारा के है सेम मोटर सो प्रेंडी फोरंसेक वाले फोटाग्रफर अपता क्यों नहीं पोचे उन्हें ब्लॉट सैंपल्स और फिंगर प्रिंट्स लेने को बोलो यस सर एक भी एबिदेंस मिस्ना हो एक एक इंच सर्च करो अगे सर लाइन मेठोड सर चरेंज करो पर पर ने पर देश्ट्रिक में लगाताया तीसरी बास दिल दहला देने वाली डकैती पड़ी है सीरियल किलिंग, व्यानक मोद, नकाब पहने डकैती, क्या पुलिस सोई हुई है, क्या या पराधी, कभी पकड़े जाएंगे आप ही बताइए, दस कॉंस्टिबस मीलो लंबे हाईवे को कैसे सुरक्षित रख पाएंगे इसके अलावँ, हैवे पे भी काम चल रहा है, लाखो गाड़ियों में उन्हें पहचाने कैसे पहले ग्यारा बजे तक दुकान खुली रखता था, आप तो सूरज जलते ही घर में दुबग जाता हूँ रात को अकेले सालक पर निकलने में डर लगता है जब शार्दा माडम के घर में डक्या थी पड़ी, तब से मैंने दूसरे घरों में काम करना छोड़ दिया लोग इस गाओं में अपनी बेचियों की शादी नहीं करवाते, हम खुद यहां से कहीं और जाना चाहते हैं इससे पहले की लोगों का पुलिस डिपार्टमेंट से भरोसा उठ जाए, इसलिए पुलिस को कड़ा कदम उठाना पड़ेगा और लोगों का भरोसा जीतना पड़ेगा इसे मिलते जुलते सभी केसिस के डीटेश चाहिए, फोटोज, वीडियो, डॉक्सकॉर डीटेश, फिंगरप्रिंट्स, पैर के प्रिंट्स, टायर मार्क्स, मटेरियल उब्जेक्स, फिजिकल एविदेंस, क्वेस्ट रिपोर्ट, पोस्वोर्टम रिपोर्ट और केस से र आठ है, देखते ही, we come to know, घर में कितना माल होगा, घर में सुकते कपड़ों को देखके, हव मेनी आदमी औरत नौकर है, सब पता चल जाता है, डॉक्स भी बहुत इंपोर्टेंट है, देशी ब्रीड है या फोरें ब्रीड, एक रोटी खाता है, दूसरा बिस्किट, अपन आते ही, पता चल जाता है, कौन सी कपड़ों की अलमारी है, कौन सी कैश की है, माश्तर की अपने पास होती है, पांच मिनिट में साहब साहब कुछ टेस्टी बनाओ, तो खाभी लेते हैं साहब, फिर किसक लेते हैं, वीर आर्टीस्ट, और आप हम पर खून का इल्जाम आते हैं, दो सो कराम तेल, और पकड़ के लिए हाथ में राख चाहिए, वही जाते हैं जहां खिड़की के पास अलमारी होती है, और खिड़की पे चड़के, जमीन पे तेल डाल देते हैं, और फिर जैसे चाओ, एक उंगली से भी घुमा सकते हैं, और यही हमारा प्लान हो आते हैं, नकली तारू बनाता है, नकली तारू बनाता है, जिची में केरावाज जाती का एक एंकाफी सग्री होआ करता था, मैं डिपार्टमेंट में था तो मरिय अपन गैंग डखेतियां डालता था, वो लोग अपनी असली पहचान छुपा के रखते थे, पच्चिस साल से इंफॉर्मर का काम कर रहा हूँ, इस तरह का गिनावना अपराद कभी नहीं देखा, सही में सार, मुझे नहीं बता है सर, कोई आइडिया नहीं सर, तमिलाडू सर, गन रखते हैं, लगा थी के लिए, कभी नहीं सुना, लाइसेंस निगा लो, जितनी भी सुनसान जगे ह पूरे स्टेट में आया दिन ऐसे के सामने लगातार आ रहे हैं सर, ये वाला जास है, इसे देखिये सर, इसके सर पर वार किया गया, जिससे इसकी मेमरी चली गई, ये चोला वरम की है, इसके जबले तोड़ दिये, जौल प्लेस्मेंट की सरजरी करने पड़ी, ये शे पोतों के साथ खुशी से रहना चाहती थी, जो कष्ट मैंने सहे हैं, मैं नहीं चाहती कि मेरे बच्चे सहें, जीवन भर मैंने त्याक किये हैं साहब, हम सब बहुत खुश थे, लेकिन इस काली रात को एक ही पल में सब कुछ गदब हो गया, साहब, जो हमारे साथ हुआ, मों किसी और परिवार के साथ ना हो, उन्हें जिन्दा मत छोड़ना साहब, उन्हें पहुसी दिलवाना, ता कि और किसी के साथ है सानना हो, उन्हें दू कमर छोड़ना साहब, मेरे पास मता, मेरे पास मता, कभी, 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 इंहाईवे डखातियों को एक आम केस समझ के इनिवस्टीकेशन शुरू किया था पर यह और्दिनरी केस नहीं है यह एक्स्रीम्ली रेर और सीरिस केस है कॉन है यह डखात अडिया कैसे ट्रैवल करते हैं जुर्म करके कैसे भागते हैं नहीं बता सिर्फ एक ही बार से विक्टिम की जान कैसे ले पाते हैं नहीं मालू आज तक एक भी आई विटनिस क्यों नहीं मिला अगैन नो आईडिया वो शातिर ना सिर्फ सवाल छोड़ गए पर साथ में एक फिंगरप्रिंट भी छोड़ गए और चुकि ये एक यूनीक केस है हमने इस फिंगरप्रिंट को तमिल नाडू के हर पुली स्टेशन में भेजा किसी भी अरेस्टिट क्रिमिनल से ये मैच नहीं किया लेकिन कई दिनों की कोशिशों के बाद ये एक जगह मैच किया 1995 से अब तक हुई 22 डखैतियों और हत्याओं के सिमिलर क्राइम सीन से ये फिंगरप्रिंट कॉमन फैक्टर निकला ये कोई पुराना गैंग नहीं है एक नया गैंग है जो पिछले नौ सालों से खानून के हाथों से बचता फिर रहा है उन्हें नहीं पकड़ पाए तो ये क्राइम करते रहेंगे अब तक 18 लोग जान गवा चुके हैं साथ आख कान खो चुके हैं जबड़े तुरवा चुके हैं कुछ कौमा में है मैं हैरान हो कि डिपार्टमेंट ने इतनी लापर रही कैसे बढ़ती मैं सों नहीं पाता हूँ उन बच्चें और बुढ़ों की चीखें मेरे कान में गुझती है क्राइम में विक्टिम की जान जाना कोई नई बात नहीं है इसमें डिस्टर्ब होनी के कौन सी बात है एक आम नागरिक भी जुर्म के खिलाफ ख़ड़ा हो जाता है हम लोग तो उसकी सेलरी लेते हैं हमारे घर चलते हैं उससे एक शर्मिंद किसी महसूस होने लगी है लेगिन शायद आपको शर्म नहीं आती तुम्हारा नेक्स टिप क्या होगा सर सभी विक्टिम्स को सर के एक ही साइट पर मारा गया है ये जानवरों को मारने की टेक्नीक है इसका एक कंक्लूजन निकलता है कि हत्यारे शिकार करना जानते है उन्होंने देशी कट्टे इस्तिमाल किये जो इस स्टेट में नहीं बनते पिछले क्राइम सीन से एक चपल, गुटका और एक खाली कार्तूस मिला ये सब तमिल नाडू के बने हुए नहीं थे सो, डीजीपी की परमिशन से एक टीम के साथ पूरे देश में चेक करना चाहता इतना बड़ा सर्च ओपरेशन पागल हो गयो क्या कुछ मामूली चोरों को बकड़ने के लिए पूरी बटालियन चाहिए जानते भी हो कितना बड़ा देश है कितने जेल्स हैं, पुलिस स्टेशन, कोड्स हैं रेकॉर्ड रूम्स भरे पड़े हैं और तुम एक फिंगर प्रिंट मैज करवाने और कुर्सी तोड़ने के अलावा आखिर तुमने किया ही किया है युमे गो, बाहर वेट करो इतना बड़ा डिसिजन ने लिए सकता मिनिस्ट्री से बात करता हूँ, फिर देखते हैं नहीं माना पब्लिक की सुरक्षा का सवाल है कुछ तो करना पड़ेगा सर देखो इस केस के लिए एक स्पेशल क्राइम टीम बनाओ एक वैन प्रोवाइड करता हूँ, उसे यूज़ करो दूर जाना हो, ट्रेन से जाओ प्रिया के पास एक लेड़ी कॉंस्टिबल छोड़ के मैं निकल पड़ा एक चपल, खाली कार्दूस और एक फिंगरप्रिंट इस देश के एक एक क्रिमिल से वरिफाई करना था देखी आंध्रा में, ज्यादा तर ड्राइवर्स ऐसी ही चपल पहनते हैं इस चपल से पता लगाना बहुत मुश्कल है ठीक, इसी तरह के तीन केसेस यहाँ भी रेजिस्टर हो चुके हैं दस साल हो गए, अब तक कोई सुराघ हाथ नहीं लगा सर, सर, अरे भाईया, कौन थी? सर, सर, सर की कोई रेस्पेक्ट ही नहीं है लगता है यहाँ पुलिस वालों की भी यूनियन है, इन्हें किसी की परवा नहीं है पूछो, अंदर जा सकते हैंगे भाईया, अंदर जाएं ऐसे देशी कटे यहाँ एजीली अवेलिबल हैं इससे प्राइम एविडेंस नहीं मान सकते यहाँ से मोटस ओपरेंडी के चार किसेस बेंडिंग है जाके चंदरपूर इस्टिक में चेक करो नो, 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 वो हमेशा बैकडोर सेंटर करते हैं पर आपके केस में सामने दर्वाजे से आए शादी को दो साल हो चुके थे प्रिया से इतने दिनों तक दूर नहीं रहा पैसों की तंगी थी धाबे या फिर स्कूल में सोते जो मिलता खा लेते एक स्टेट से दूसरे स्टेट घूमते हुए टीन नंबर्स बीमार पड़ने लगे बहुत खतरनाग गैंग है उन्हें पकड़ना बहुत मुश्किल है क्राइम उनके डिने में बसा हुआ है देखिए क्रिमनल ट्राइब्स जो शब्द है वो फॉर्नलस नहीं जाद की है वो हमें गुलाम बना कर हमसे हल चलवाते थे दिल में गिल्ट थी कि प्रिया को टाइम ने दे पा रहा हूँ उन्तरिंदों को ढूंडने की मेरी कोशिश ने मुझे खुम से सने दिहास से रूबरू करवाया भारत के हर एक कोने में घिनोने क्राइम्स होते आए हैं जहां जहां भी गए इससे घ्रनित केस पेंडिंग थे उन सब केसिस से फिंगर प्रिंट्स के रिकॉर्ड्स एकठा किये और उन्हीं हमारे केस के फिंट्स से मैच किया इन सब के पीछे एक ही गैंग का हाथ था लेकिन कौन सा गैंग? कौन है वो? कौन है वो तरिंदे? इन केसिस से रिलेटेड एविदेंस और स्टेट्मेंट्स को बारी की से पढ़ने के बाद एक विचार आया क्राइम्स की डेट और येर के हिसाब से इन टकैतियों को कैटेगराईज किया एक छोटा सा क्लू मिला है फरस्ट 1995-96 के बाद तमिल्नाडू में ही नहीं बलकि पूरे देश में चार सालों तक गैंग एक्टिवेट नहीं था क्यों? शायद सब उस वक्त जेल में होंगे पर कौन सी जेल? सेकंड दस साल पहले तिरूपती में अरेस्ट हुए एक एक एक्टूस ने स्टेट्मेंट दिया कि मैं छोटे गैंग की छोटी मचली हूँ ट्रक गैंग हाफते में चार बार स्ट्राइक करता है मुझे जाने दो बड़ी मस्ली पकरवा सकता हूँ क्राइम स्कीन के अब्जरवेशन से गैंग का अंदाजा लग जाता है एक डाउट है कि ये ट्रक गैंग है 14 फरवरी 2000 को गुमिडी पुंडी में वारदात हुई फिर 16 ला को आर्थर में अगली वारदात 18 को कारी मंगलम धरमपुरी में और 29 को बैंगलोर के बाहरी एरिये में वारदात हुई गुड्स की डिलिवरी करते समय ये सारे क्राइम्स हुए होंगे सत्या सर वो एक्यूजड अभी तक तीरुपती जेल में है बेल करवाऊ और उसे क्राइम सीन पर लेकर आओ ओके सर पता करो कि क्या जै ट्रक गयंगा काम है ये पका ट्रक गयंगा ही काम है सर लेकिन तुम इतने शौर कैसे हो सकते हो विक्टिम्स के पोस्टमॉटन और फोरेंसिक रिपोर्ट्स के मुताबिक इस unknown weapon से उन पर वार किया गया ये ट्रक में लगने वाला flag rod है वो लोगों को मार के इसे फिर से अपने ट्रक में लगा देते हैं पुलिस के हाथ लगने का सवाल ही नहीं उठता सभी चक्स को सीज करके rod के fingerprint लेते हैं नहीं सर, बात मीडिया में पहल जाएगी गैंग सतर्क हो जाएगा एक special team फर्म करके उन्हें उनी की जगह एरेस्ट करेंगे उनका एकमात्र एविदेंस है उनके fingerprints North India में fingerprints गिल्ट प्रूव होने के बाद लिये जाते हैं and that's a problem सरकारी खर्चे पे पूरे इंडिया का free tour किया और अब यहाँ अपने कहानिया सुना कर हमारा time waste कर रहे हो बाद क्यों नहीं लेते कि नहीं पकड़ सकते हैं नहीं सर जरूर पकड़ सकते हैं जिस दिन गैंग आप जैसे बड़े officers पे या किसी MLA या minister के घर पर attack करेगा जो एक दिन होकर रहेगा उसी के बाद police department और government case को seriously लेगी और फिर वो गैंग बहुत जल्द पकड़ा जाएगा आम पबलिक की तो कोई importance है ही नहीं ही रण सौरी सर हमने इस case को solve करने के लिए बहुत महिनत किये सर इस पे हमारे पैसे खर्च हुए है जब से investigation शुरू किया है उन्होंने पांच अलग अलग जगों पे स्ट्राइक किया है वैशी ढंग से लोगों को मारा है department को इसे seriously लेना चाहिए कोई फायदा नहीं अच्छाई और बुराई की इस जंग में पुलिस हार रही है विक्टिम्स के बजाए क्रिमिनल से वफादारी दिखा रहे है त्स आल सर स्पेशल टीम के रिक्वेस्ट खारिच कर दिये सत्या देखते हैं क्या होता है ओके हम् मेरी बिल्ली कोई फायदा नहीं है और जा मैंने तुम्हें इतने फोन किया तुम्हें एक भी नहीं उठा सर तो बिजी है मीटिंग में ये बेस्ट ओफर मिलाया हूँ अब बिना डिस्टर्बंस के डरेक्ली बात कर सकती हूँ इस ग्रीन बटन को दवाना है रहा है देख चुकी हूँ प्रिया बहुत इंपोर्टन कीस है पुब्लिक परेशान है और मैं मेरा रसुल्या बाते मत बनाओ क्या हूँ इम सीरियस ओके सीरियस बोल डल इस बच्चे का क्या यूँ प्रेंट की शादी में क्या गिफ्ट ले जाएंगे तुम्स रिषाइट करो जैसा चाहां जो तुम्हारी इछा सब मेरी इछा है तो तुम्हारा होने का क्या फाइदा तुम्हारी हर इच्छा पूरी करना हो गया ले जाओ डार्लिंग टेमाचर भी काट दो ना एक बात कहूं घर के काम में मैं तुमसे ज्यादा एक बात कहूं मैं तुम्हें काफी ट्रेनिंग दे सकती हूं बचाओ आशिर बार ह। बच्टो आशिर 초ाव में ऍाशिरब लंचू बच्टो झुम्हें कuçा पड़े जाव क món वहां पर एक लॉयन है जंगल में जाके उससे देखे अफकोर्स पहले खाना कतम कर लो फिर देखेंगे ढमले लो अध्र गिलने कियो भॉक रहे है अध्री किर लोग्रा दाओ ? प्रस्तेजक्षे खाल यूर्ड़क्रे खाल भॉक्राच्षाओ ? नगलमें दूल मुट्क्राच्था खुपो जाओ ? ये अखिरी तना क्यों बहुंक रहे है ? वह? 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 कि चलो रहे मारते ना चलती करो कि अचलो कि कल रात को रूलिंग पार्टी के मेले सुगवनम की कुछ नकाप पोश्ट डखेतों ने हर्त्या कर दी इस महीने की ये तीसरी घटना है जहां चोरी के बाद घरवालों की बहुत ही बहरेमी से हत्या कर दी गई एक रूलिंग पार्टी के लीडर के मारे जाने से पुरे शहर के लोगों में दहशत और अज सुरक्षा का महौल बना हुआ है आगी की खबर के लिए हमारे साथ बने रही है चै किस्मत ही साथ नहीं दे रही है अभी एक महिना भी नहीं बीता कि सुनामी के वज़े से सेक्डलों लोग मारे गए और अब एक MLA कमडर हो गया गोड़े बेच के सो रहे थे क्या एक फाइल रेडी की है से अरे अगर इतना पड़ा लिखा होता तो पॉल्टिक्स में खाक नहीं चान रहा होता तुम्हारी तरह हर महीने फ्री का पगार उठाता पॉलिस वाले भी हमसे गय गुजरे हैं उनसे जरा समहल कर बात करो और ना तुम्हें फसा देंगे समझे अब तक आम पब्लिक मर रही थी तो कोई दिक्कत नहीं थी लेकिन अब हमारा MLA मारा गया है बाइलेक्शन होने वाले हैं करोडों का खर्चा होगा आखिर कौन है वो टकैत 19 सेंचुरी के दौरान हजारों लोग रह समय धंक से गायब होने लगे तब 1830 में गवर्नर विल्यम बेनेडिक्ट ने विल्यम हैनरी सेलमन को एक और जारी किया एक इन्वेस्टिगेटिव टीम बनाने का उनका एक ग्रूप सैनिकों और व्याप्रारियों के भेश में भीड में शामिल हो जाता और निर्दोश लोगों के हत्या करके उन्हें लूट लेता था तैकिकात के दौरान ब्रिटिश पिलिस को जमीन के अंदर लूटेरों के दफन किये हजारों कंकाल मिले कुछ राजाओं की मदद से ब्रिटिशर्स को पता चला कि पिछले सारे 400 सालों में इन 20 लाख से भी ज्यादा हत्याएं की है ब्रिटिश सरकार सक्ते में आ गई अपने सैनिक भेज के कुछ ठोस कदम उठाए तकरीबन 100 को फासी दे दी गई हजारों को काल कोट्रूम में बंद किया गया उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दी गई उन जंगलों को जला दिया गया जहां वो छुपते थे उनके पूरे समुदाए को खत्म कर दिया गया ब्रिटिश सामराज जिने इस घटना की आर लेकर भारतियों को आदम खोर का टाइटल दे दिया उन्होंने पूरे भारत की 230 जातियों के लिस्ट बनाई और उन पे पीड़ी दर पीड़ी अपरादी होने का लेबल लगा दिया इस बहाने उन लोगों पर असहनी जुल्म किये आजादी मिलने के बाद पंडित नहरू की सरकार आई और उन्होंने पीड़ी दर पीड़ी अपरादियों के इस क्लॉस को खटा दिया और सभी पीड़ी परिवारों की सहायता की उनका उपकार मान के ये समुदाए अमन चैन से जीने लगा और उन्हें धन्यवात किया सिवाए कुछ लोगों के कईयों को तो ऐसास ही नहीं था कि ये क्राइम है महराष्ट से पलायान करके भारत के कई हिस्सों में रहने लगे तिरुवने मलाई से माइगरेट करके महराष्ट के चंदरपूर से लेके उर्पकम और गुरुवेंचरी में जाके सेटल हो गए बंगलादेश सेंटर होके दिली के बाहरी लाके में बसे और वहीं क्राइम्स करने लगे ये यूपी और नॉइडा में क्राइम्स को अंजाम देते रहे इन दिनों जितनी टकैतियां पड़ी इनी में से किसी ने की है शिकार करना उनका पेशा था और उन्ही तक्निकों का इस्तिमाल इंसानों को मारने के लिए करते हैं हमने ऐसे 45 क्रिम्रल्स की लिस्ट बनाई है तो तुम लोग इन्हें अरेस्ट क्यों नहीं करते इसके लिए इंडिया के सभी पुली स्टेशन में हमें उनके फिंगरप्रिंट्स धूनने होंगे तो अब किसका इंतिजार है आईजीपी नोर्थ जोन विजयर आठोर की टीम इस केस को हैंडल करेगी कानून के हाथ कमजोर गए क्या सर जल्द ही अपराधी पकड़े जाएंगे आप लोग धीरेज रखिये सब कुछ यह दर उतर पड़ा सर अच्छा इया आइदेकल नुकाआईदेकल जो और प्रथ चूर्च कि अंध्रपरतेशन के अकुछ nostro कोई लोग्हां कोई लोगही Eagle मेच नहीं हो रहा है। आप समझनी की कोशिच किजिए कुछ नहीं गना सिर्ट नो माच। सर वरिस्सा में कुछ अथ नहीं लगा। अब अम अंध्यप्रदेश आरहे है। मध्यप्रदेश में भी कुछ नहीं मिला सर। येलेचे, बस यहां और कोई फाइल नहीं है उमीद खतम और Iya Sar कुछ हासिल नहीं हो रहा है लाइस करके दिखे लिखिएज रिचे, लिकिन मों भी माच नहीं हो रहे Jain साब आये वेस बंगल कुछ नहीं मिला सा यहाँ भी कुछ नहीं मिला सार यहां भी कुछाथ नहीं लगा, सिर्फ मायूसी हाथ वगी हलो, हलो, जैन साथ, कामेल लाड़ो पुलिस, पाल्स रड़ी है, जी, आईए सर, कोई उमीद नहीं, सर बता देते इतनी दूर आना है, पैक करवा के वैन में सीधे बैठा देते, गरम कपड़े तक नहीं लाए, बीमार हो जाएंगे फोड़ा अज़ेस कर लो यार, चलो जल्दी करो, ठीक है चले गए, घूम फिर के शाम को आएंगे, तुम बैठो फोटो मास्टर क्या कर रहे बैठो, हमको तो लगता है कि आज हम तेवहार भी नहीं मना पाएंगे सांप, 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 क्या हुआ सर, बार-बार स्नैप क्यों बूल रहे है स्नैप नहीं सांप, एक-एक फिंगर प्रिंट, जेरोक्स की तरह दिमाग में प्रिंट हो गया है जानते हो यह किसका प्रिंट है, भेडिये के पंजे का यूपी में मेरट और आगरा, सर्फ यही दो जेल बची है, कल मैं वहीं जा रहा हूँ, वहाँ नहीं मिला तो सारी मेहनत देगा नहीं नहीं नहीं, हम अंदर जाने की परमिशन नहीं दे सकते, साड़े पांच बज़े केदियों को छोड़ने का टाइम होता है, और छे बज़े दरवाजे को बंद कर देंगे हम देखे मेरी बात सुनिये, अम चिनना ही से आए, देखे प्लीज, कोई तो रास्तावगाद, जैन साब, इनका क्या मैटर है, कुछ फिंगर प्रिंट्स मैच करने आया सर, फिंगर प्रिंट्स की क्या जरूरत पड़ गई तुमको, हैरानी की बात है, फिंगर पिंगर जाने दो, जी सार, ची सार, आये सार, आये, आये, आये अभर को अभर के पंद मांच अभर कर गए दिद्यात के बाद आप में डिल गए हलो सत्या, एक मैश मिल गया सर, गुट वर्क सत्या, पॉफेट एट पॉइंट माच येस, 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 नाम बन्ने सिंग, एक मामुली जुरूम के लिए गिरफतार था, गैंग, फिंगर्प्रिंट स्पेशलिस से बात करो, इसे सीक्रिट अठना, सेम के ओफेसर कान्फ प्रेस में लीक नहीं होना चाहिए, तो रंत राजस्थान के लिए रवाना होजा, सर, क्या, घर गया हाँ, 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 ना ठीक से, खाया ना सोया हूं, बिटिया से मिलने की इच्छा है, सर, अपनी नीन्द और आराम को फूलेंगे, सत्या, तभी पॉलेंगे, स्थी पॉ राजस्थान पुलीस को फैक्स करना होगा, सर, ताकि वो हमें कोपरेट करें, सर, आप लोग जहां से होना, सब को इंगलिश आती हूं, हमें नहीं आती, सर ने तुमको यही रुकनी के लिए कहा है, इस बारे में एकदम चुपी रखना, प्रिया, बोलो तीरो, आज याद म कलना है, कॉंस्टेबल मेरा बैग लेने आगा, अगर तुम राजिस्तान चले जाओगे, तो मैं किस के कंधे पर सार रख कर सौंगी, फोन काटो, तुम काटो, एक इंपोर्टन बात का ना द भूली गया, क्या है, I love you, मुझे बहलाने की कोशिश मत करो के, सर, फिंगर पिं सर, पैक से, राजिस्तान से नमस्ता साब नमस्कार सर पंजी, वो कब निकला? पांस दिन पहले ही निकला साब बात पक्की है ना? हाँ साब सची बोलियो सर पंज सत्या बोटाओ हाँ, बोलो सत्या सर, सर, बनने सिंह पांच दिन पहले मंबकम ग्लास कंपनी का माल लेके निकला है अब तक्षे नहीं पहुच चुका होगा बढ़िया, यहीं दभोच लिगे अरी, मंबकम ग्लास कंपनी के अनलोडिंग स्टर का नमाने का लो और लोकल पुलिस की टीम वहां बेजो हलो, कंट्रोल डूम, और यह डियस पी ऑफिस, MLA केस का एक्यूज्ड मंबकम ग्लास कंपनी पहुच गया है तुरंद लोकल पुलिस को वहां बेजो सर, उस ग्लास कंपनी का नमबर मिल गया पोल लगा हूँ हेलो, पुलिस स्टेशन से बोल रहा हूँ साब इस्पेक्टर को फोन देना सरीली जी सर, ऐसा ही दुराई बोल रहा हूँ दुराई भाक्स भेज रहा हूँ बने राजस्थान के ट्रक्स मेलेगा उसके सारे साथियों का औरेस्ट कर लेगा वोश्यारी से, डेंजरो से ये देखे जैसे ंखHHH सारे ट्राइवर्स आ गयरा अगया सब की शरकन नका नए नए ये आप धी नए ये इन Age y área ये बिनाइ नए नाइनटाय ये बीनाइन नइठ आइक लेटीक कबटिक जाँ इतनि करशियcos आइ... आए, आओडाओडाओडाओडाओडाँ गयोजगर कार仔 वर थाया वेưa Supra कर दो परस्ट कि विंद हुआ हो क्योजगर का बिंद हो गये कि आ दो वर शर कर दो तार अेड़ स्कत फ३र ज्रारिक वर कंने रो mana से दो बावाणी ने इशारा दिया, आज कोई बड़ा शिकार हाथ लगने वालो है और गोई ट्रक बचा? बाहर भी कुछ ट्रक्स कड़े हैं, बहाँ चक कर सकते हैं है, इदर आ, बोलिया सर, इसे कहीं देखा गया? देखा है सर, उसका ट्रक तो अभी सामने ही कड़ा था सर, अच्छा, इदर सर, देखा, जल्वी, जल्वी, आज़ा, कहा है ट्रक, अभी यहीं तो साव, इदर गया? अरे जग्दीश, अभी जो ट्रक यहाँ खड़ा तर कहा अगया? एक गंटे पहले निकल लिया, अब तक रेड हिल्स भी पार कर लिया होगा सर्ट, तुडाई बोल रहा हूं ट्रस्ट ये गंडे पेले निकल चुका है रैट हेल्स पारकर चुका होगा सर्ट उस्पे पांच है लोग है सर्ट कंड्रोल रूम, येजबी ठीन नियर अममले के साक्यूज रैट हेल्स की तरफ गया है या बिर शायद पार का चुगा होगा सभी पुलीस चॉक्यों पे उसके फोटो पे जो कुविडी पुटी पुलीस टेशन को अलेट कर दो एमने बढ़रा क्यूज राजिस्तान के ट्रक में है किनारे किनारे उस तरह तरह को फैक्स किया सभी स्टेशन को हाई एलट पर रखो ट्रक तमिलनारु से बहार वह जाना चाहिए और अऊचे करो किवां है चल्वाज जड़ी पूर आगे यह कर से खुकनी हुआ हुआ। ऎै जलो कि आनकार दुस्थ, खाने कैना हुआ। उसा से स्चै सादु कि यहाँ, कि अलो कि इस जगें। पारेशर फंचारा हुआ। आप सोफ थे! यह में को हो जा दूसे, तुस्थ स्षम्फंद ए! पास बास! जड़िए से, जड़िए लुगा जड़िए लुगा अलोरे कर दो दर्माजा कोई धर दर्माजा कोले था धर्माजा कोले अपने पाछ जल्दी खुलिए थे अपने पक्त है क्वाज थे हैं कौन है देखना तो कॉन है कोन है दिशो डिखने डाला है आप लोग पीछे सा नीकर किये ये लोग डगाथ है चल दी चाहिए ए बगवान, मिना सत्य का कैसा रोपाईगा मिना प्रिया, फिर उसे बात करवाओ वो तो राजस्तान गया है ए बगवान दीधी अब क्या कर रहे हैं, आप डालेंगे पूर्णी मा, क्या हुआ मैडम दीधी का फोन आया था, काफी गबराई हुए थी शाहिद किसी प्रॉब्लम में है, सत्या भे अभी घर पर नहीं है चल के देख ले था अपनी बेटी को लेगा पीटी का रस्ते निकल जाओ जाओ पापा बीक लायर हमें खाने आ रहा है अजय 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 सर्वार्ट्रक चेक कर रहा है, कुष्पना तो आपको इंफास परूगा ता तुम सीधे वहाँ पहुचो, पाच किलमेटर दूर हूँ, दस मेट के अंदर पहुचाओ पहुचाओ अजय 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 चलो जल्दी निकलाओ अजय दीदी मैरम अकेली जंगल गी तरफ मज जाए दीदी तुम जाकर घर चेक करो जाए आप जंबल की तरफ मचा तो में सथा है नाजाने क्या हो रहा है बीदी बीग लाहन बीदी गुटी धीट रहा ट्रग नमबर देखो कहा है राजसन का नमबर है क्या आहाा सर राजसर का नमबर है घेकरो लिकारो देंगा यह हेई अरे सर उनके बाद आत्यार हैं तर बोली चला रहे हैं जल्दी अरा भाई पुलीज डेट रख पकड़ लिया निकड़ो यहां से अपचा स्थी करो चलो स्थी करो जल्दी करो जी पर को वो सत्या के घरता वाया है भागरे मत देना पर उनको जल्दी पर जदी करो हलो कंट्रोल रूम अक्यूज इंस्पेक्टर सत्या के घर पे है एस्पी को इंफॉर्ब करो जल्दी सत्या इस शहर में नहीं है वो हमारी जिम्हदारी है मैं पहुंच रहा हूं जल्दी सप्रेका पुलवाओ वो पीछे जंगल की और भागे है उनका पीछा करो जल्दी यह को यहीं कहीं होगे इंगा सार आलो चारो तुम लोगो दो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी सेवा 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 जल्दी घर घर सन घर सन दिसन! दिसन! वियाज़! अलो कंच्रोलो मो! ऑप्रियाब्व है चरक्रणो की तरफ गए है. दीदी? दीदी? बीख लाएज! बीख लाएज!! शुशुश। चुप जा, मममा काए हा? तब चीक हो जाएगा. मममा काए! सार, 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 वो जन्डर की तरफ आगे हैं, हमारे लोग उन्हे ढून रहे हैं सार, एक क्वेकलों टीम को जन्डर के दूसरी तरफ पेज़ो, सार, इमेजिएटी अमोलेंस गपिलो, के सार, पीछे लो, पीछे लो, रूबी, रूबी, मुझे तो बहुत टेड़ लग रहा है सार, मैडमी से तरफ गई है, किस तरफ गई है, सार, समल के सार, उदर गई सार, जाए, जाए, पीछे प्याए, जाए! जाए! लूबी अजाए! अजयाा? ए बंहिए! उडbeiten, पुलीचे आरी है, बंहिए, ब Susanne, ए पुलीचे भाइ! सब को रोड़ तक रहाओ प्रियाँ जुप जाओ सब को जए ना चाहिए लोड़ जाओ जाओ प्रियाँ जुप जाओ सब्टीक हो जाएदा ना मैं हो ना चांत हो जाओ तो नहीं? जी प्रिया? प्रिया मन्ने वो सेवर्ने दिये ना?? प्रिया? लिया! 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 सर आंध्रा पुलिस की मदद लेने के बावजूद डगैत फरार होगे सर मुझे अमरने के ना वह और कोई ख्याल नहीं आता इस वक्तिल में और कोई ख्याल नहीं आ सकता सर की चोट गहरी थी उसकी सरजरी कर दी गई पर वो ठीक तो हो जाएगी ना उम्मीद तो है उसे होश आ जाएगा शायद कल ही या फिर जार सल बाद या कभी नहीं मैं आपको डरा नहीं रहा हो सकता है प्रिया होश में ना है शी इस अंडर अब्जरवेशन और उसका मिस्कारज भी हो गया है थीरू आज से ठीक छे महीने बाद मुझ ऐसी सुन्दर सी बेबी हमारी जिंदगी में आएगी नींद से उचने के बाद पलके जपकाते होए अपने मम्मी पापा को पहली बार देखेगी और बेबी जब थोड़ी और बड़ी हो जाएगी अपने छोटी छोटी पेरों पर खड़े होकर जलना सीखेगी और अपनी मीठी से आवास में मुझे मम्मी बुलाएगी पहले पापा बोलेगी मम्मी बोलेगी मम्मी बोलेगी मम्मी बोलेगी थिरन सर तुम दोनों को ऑपरेशन से रिलीव कर रहा हूं क्यों सर हमारा इस ऑपरेशन वहाना ज़रूरी है आवेश में काम नहीं हो सकते यहां तुम्हारा परसनल लॉस हुआ है नहीं सर जब मैं छे का था पापा यूनिफॉर्म में मेरे लिए चॉकलेट लेने गए थे फिर कभी नहीं लॉटे माने कभी उस लॉस का हैसास नहीं होने दिया जूटी पर जानने उचावर करने का सभाग हर किसी को नहीं मिलता पापा को एक आइडिल बना के मुझे बढ़ा किया और आज तक उनके बेटे होने का गर्व है अपने बच्चों का आइडिल बनना चाहता हूं सर ना घुसा ना बदला लेने की भावना इस केज से गए तो हम तोनक ओमर भार अफसोर्स रहेगा कि हम अपनी डूटी स्टीक से निभा नहीं पाए प्रोसेड पूल कैबिन में और भी आउजार है पुलिस को चकमा देने के लिए ट्रक के पीछे एक सीक्रेट कैबिन भी बना रखा था लोकेशन से एक किलोमेटर की दूरी पर ट्रक को पार्क करते थे इसे लिए टायर के निशान भी नहीं मिलते थे ये देखे सर ये नखली डीजर टैंक बना रखा है जिसमें हत्यार चुपाते थे सब कुछ पूरी प्लानिंग से करते थे सर ये बड़े शातिर लोग है सर नौर्ट जाने के लिए काबिल जवान लोगों एक टीम बनानी होगी सीनियर करें चुपके आराम फर्माएंगे और रिपोर्ट करेंगे कि वहां कोई है या नहीं किसे ले जाओ कुछ साल बहां रहा है अब सब आर्ट क्राइम टीम में डिवाइड़ रहेंगे हर टीम में एक फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट होगा जो राजिस्थान के बाले में कुछ जानता होगा क्या हमें हमारा पसंदीदा खाना मिलेगा सोने का टाइम मिलेगा या अपने घरपानों से बात करने का मौका मिलेगा ये सवाल जहन में नहीं आना चाहिए उस गैंग का एक भी मेंबर हमारे हाथ से बचना नहीं चाहिए अज के बाद ना वो कोई ड़केती कर पाएं ना किसी मास्रूम की जान ले पाएं कोई क्रिमिनल स्टेट में आने की जुर्रत न करे कर सकते होता ये सब्स्पर्स हर टीम के पेट्रोल खाना और स्टेक के लिए बीस हजार दिये गए है विजूल खर्चे से बचोगे तो आराम से बुज़रा हो जाएगा हमने त्यार जील के तमिल नाडू रेजिमेंट को अपना मुख्य कारेले बनाया हर एक टीम को अलग स्टेट भेजा गया मैंने राजस्थान में कैम्प लगा के अपना काम शुरू किया किस गैंक से हैं उसका लिटर कौन है पता लगाओ क्योंकि इस समय कम से कम आट से दस गैंक्स एक्टिव हैं यह आपके हेल्प करेगा मेरा नाम मधू है त्रिपति से हूँ आपने बन्ने सिंग का जो गाओं बताया वो बरतपूर के बाहर इलाके में आए पता लगाओ कि बन्ने सिंग महां है या नहीं सर जी वर्दी में जाएंगे तो जिंदा लोट के नहीं आएंगे मार देंगे वो उससे रिक्वेस्ट करूँगा की तमिलाडू की और दुबारा ना जाए उसे अरेस्ट नहीं कर सकते तो मार तो सकते हैं सर और हम यहां उसे मार नहीं आये है अलो सेलो हाँ पापा जल्दी आ जाएंगे पिटा ठीक है सर बन्ने सिंग गाओं में है जल्दी का काम शैतान का है मैं सब समाल लूँगा सर जी गाड़ी में बैठ जाएंगे सर जी मेरा आपके साथ हाना जरूरी है क्या सबसे जरूरी है अज गया भाई मदू जी सिर्फ तू ही मेरे साथ आएगा सर जी मैं तो यहीं ठीक हूं आप जाओ चलना पड़ेगा तुझे सर जी सोच लो एक बार सत्या सर जीप में बाड़ो कुछ भी हो तुम वहीं रुपना फोर्स लेकार पीसे से कबर करो ओके सर आगे बढ़ो गाओं के दूसरी दरफ चलो मामा बाड़े सिंग मामा पुलीस मामा गाओं में पुलीस में पता निया हमारी का में पुलीस का आना मना है जाओ यहां सरे मदू इने बनने सिंग को या फेज़ने को बोलो हम चले जाएंगे भाई साब मेरा इंसे कोई समंद्ध नहीं है जूट बोलके ले आए मुझे यहां तक अ जुकित यूउग पयोग दो बिटेंग दो फींची जुआ रिमा x4 ना ईजब कि अऊ है एइएए ना है बरबाद हो जावेगा फैर मैं सारे गवाओ को लेकर आ रही हूँ हुई अरण ठार जा इसने मैं देख लूँगा सार कि अमें कहेर लिया गया है हमारा मच्णा उष्केंड है कि अपसादिया कि अची टो आख लिए कि अवाले पीछे पढ़ लिए पो भुबू लओ प्रोजिनों ग्लोग इसा पाड़ी मलगाओ अखिछ भाड़ टो आखिछ दो पख़्या अगई cken आपड़ीचल कि ऐापक भूँडल कापक पापड़。 कापक भूवजब, कापक भूश माझे १ Vaugh घरी Soon भंगलो कि भ joystick ीatura कापक भूब खपक जार, इडार इडार घर घर माई एक diffाई आजय दिए वाड़ा सिंदार तरश्टर आजिए पलिए पलिए हो पर दो सकतोड को पिना पचके जाने पाई आजर के गानी के अंधर आगए प्लीज यह अधी चार्च ज़ प मेंफित रखçi.. कैकल अबोसário हिए। सब्सक्तित जाइ। आजाए ज़ी अक्याँ, मेगाँ.. प्रीचे चालो.. बुझत कूरो.. रग डिछाएं। शह— हाँ, हाँ जलो, जब जडि जलो बारो इने वंदो, बारो आवा जलियो जाने वन देना, जाने वन देना, पिजागेना चलो छाप हाँ Director मनने को अरेस्ट करने का ख्याल छोड़ देना चाहिए अब तक तो वो भाग भी चुका होगा मैंने तो पहले ही कही थी वहाँ जाने का कोई फादा नहीं पांसो की फोर्स के साथ धवा बोलना चाहिए सबका इंकाउंटर कर देते हैं तब ही अकल आईगी इन है इंकाउंटर करेंगे तो हम पर इंकाउरी नहीं बाटेगी जल्द भाजी करती वदू हवारे इसकी खबर देने वाले इंफॉर्मर से बात करवा सकते हैं अब तो कोई मदद नहीं करेगा इतना होने के बाद भी सीखा नहीं सामान बांधना शुलू कर दो अगर अब भी नहीं निकले बनने आपकी अर्थी का इंतिसाम कर देगा उनके पीछे भागना बेवकुफी है ये बेशक रावली नदी के रास्ते से जाएंगे जो की पांच राज्यों से जोड़ती है ये हमारे आसपास भी होंगे तो भी हमें भरक नहीं लगेगी वो यहां से वहां भटकते ही रहते हैं उन्हें अरस्त करना तो ना मुम्किर है हाँ मैं उन्हें मेसज पहुचवा सकता हूँ कि कभी भी मद्रास की तरफ ना जाए वो अपने स्टेट में क्राइम नहीं करते है बागी सब स्टेट्स में जाते हैं वहां की भाशा ही भी जानते है जब वो इंसान को देखते हैं तो उन्हें इंसान नहीं दिखाई देता इंसान के पहने गहनों पे नजर होती है उनकी अगर मैंने उनकी ख़वर दी तो वो हमें मार देंगे आज तक पुलिस वालों ने मुझ पर हाट डालने के सुरत ना की पुलिस यहां कैसे पहुंच गई आपने गुमडी पुन्डी के एक एमेले को मारा था ना वो एमेले का घर था साले ने मनने को चाको दिखाया सीधे उसके दिल में बुलट ठोग दी मैंने ठाप गोडी भितर और जखमी दिल बाहर उन्हें पता कैसे लगा कि आमें उंगलियों के निशान उंगलियों के निशान खोश्यार रहना पड़ेगा उंगली के चाप से यहां तक पहुँच गए बढ़ने सिंग काँ वाडू से हमला करवा के गलती किया हमने देखना आप वो अकिला नहीं आएगा सरकारी मुलाजम है दो-चार दिन खाक चाड़ेगा फिर इधर ही लोट के आएगा गलती से उनके हाथ ना लगियो बला येसी में है कि चुपचाप यहीं पड़े रही हो कोई गड़पड हुई तो वकील बाबू को भेज दूँगा मैं आरावली पहाड में छुपा रहूंगा काल भेरो के आशिरवाद से सुरक्षित रहूंगा जयभानी पंडित नाम है उसका गाओं का सरपंज भी है वो इस पूरे डिस्ट्रिक के मार्केट में पांस उपारी का सप्लार है वो जो आपकी मंदद कर सकता जी कहां मिलेगा सर्व वो पंडितार आए मने माफ करो बाया चाहो तो जेल में ठूस दो उनके आठ टोर्चर होने से अच्छा पुलिस की थर्ट डिग्री से लूँगा तो मैं प्रोटेक्शन दूँगा मैं प्रोटेक्शन आपको अंदाज आप यहो कितने खतरनाक है घर में जरीले साफ फैक के बाग जाएंगे आदी रात को पेटरोल डालके घर जला जाएंगे रात बर घर की चोकीदारी करोगे सर तलाव के मगरमच से कौन जिन्दा बच के रह पाया आज तक मोका मिलते आपके सर पे गोली दाग देंगे उनके बारे में कुछ जानते ना तो कभी ऐसी बात नहीं करते हैं सर जी आप जानता हूँ के जानते हो सर कुछ नहीं पताया चलो दो बाते बताओ येर के वंशज है पुद आर्मी में गुरिला वार के एक्सपर्ट थे चुपके से वार करने के हुनरमंद 1680 में तोर मुगलों में एक भीशन युद्ध हुआ बहुत बड़ी सेना लेके जंग के मैदान में आप पहुँचे मुगलों की सेना उनके मुकाबले बहुत छोटी थी अपने युद्ध नीती और सेना बल की वज़े से मजबूत स्थिती में थे हर सैनिक युद्ध आर्म करने से पहले बाउली की आराध न करता है ताकि बिना जान गवाए लड़ाई जीच सके पर इस युद्ध में हार हुई बैभवशाली सामराज ये नश्ट हो गया युद्ध होने से पहले पूजा की जाती है युद्ध के भगवान के आगे बैल की बली चड़ाई जाती है गलती से खून मूर्ती पर आगिरा इसी पाप के चलते युद्ध में उनकी हार हुई पत्थर मार के उन्हें जंगलों की और भगाया गया सामराज ये पतन के बाद इसके पास रोजगार का कोई साधन नहीं था मुगलों के हाथों मरने के डर से दर दर भटकते थे काम की तलाश में ये लोग अपने कांग की और लोटे तब से आज तक चोरी और शिकार करके अफना गुजारा करते और पीडी धर पीडी शिकार करना उनका मुख्य पेशा रहा था 1980 में गुवर्मेट ने पशू के शिकार पर पाबंदी लगा दी सर्वाइव करना मुश्किल हो गया जिसकी वज़े से फिर से शिकार करने लगे लेकिन इस बार इनसानों का और पुलीस की भी जी के सोलिड होती है लेकिन सर्वाइव कभी एक टाइम पे एक जगानी रहते हर दिन शेहर बदलते हैं अगर उनको सच में पकड़ना चाते हो ना तो ज्यादा जेब डिली करने पड़ेगी एक इंफोर्मेशन पचास हजार रुपए पचास हजार लो कर लो बात मेरा योई रेट है एक इंफोर्मेशन का आप तो सीरियस है यो बड़ा मजाग तो नहीं है सर ओके सर सर आज के बाद ना आप मुझ से मिलने याँ पर मत आना गाम में बणक लग गई तो बढ़क जाएंगे मैं पनवाडियों ते खबर निकल वा लूँगा कुछ पता चला तो मेरे आदमी की दुकान किले के सामने है उस दिन हरे रंग की पगड़ी पहने होगा वो हम उसके ग्रीन सिग्नल का वेट करने लगे यानि हरी पकड़ी एक तरफ पंडित के आदमी खोज करने में लगे थे तो दूसरी तरफ हम रोट साइट स्टार्स में रेलवे प्लैटवर्म पर कोई जगे नहीं छोड़ी महिनों हो गए थे घर गए बन्ने सिंग की तलाश में नौर्थ में एक स्टेट से दूसरे स्टेट घूमते हुए सरदी, गर्मी, धूप, धूल जहां जगे मिलती वहीं सो जाते किसी और को इस गैंग का शिकार नहीं होने देना चाहते थे हमारा गुसा ही हमारी ताकत था हर मुश्किल से जूजने का हौसला देता घर का खाना नसीब नहीं था होटल के पैसे भी कम पढ़ने लगे अब अपने बरतन भी साथ रखने लगे ताकि खुद का पसंदीदा खाना बना सकें सर, खाना टेस्टी है आपके वाइब बहुत लगी है सर क्यासा बनाए क्यास चाहिए सुपप चुपप चुपप लुपप लुपप रुको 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 यही वो बंदा स्पेशल पान का है भायो एक मिठ़्ा पान देदे ठीक है सर, पंडित से इंफोर्मेशन मिल गई वेरी गुड सर, सेदू, सबको बुलाओ ठीकी साथ सत्या, तु मुझे उपरेशन से हट जाओ एक दूसरा काम है सर, मुझे इस टीम से हटा दीजिए मैं जानता हूँ आप मेरे लिए कितने परिशान रहते हैं मुझे देखकर दुखी होते रहते हैं मुझे कहीं दूर भेज़ दीजिए सब लोग आ गए हैं सर यह सर यह रखो इस आदमी को फॉलो करो तैंक्यू सर अगर उसे पकड़ लें तो इस वक्त फॉलो करता है अगर बने सिंग के अलावा गैंग के बाकी मेंबर्स की इंफल्मेशन निकलवा सकते हैं लोकल पुलिस में स्टॉंग कनेक्शन से उसके पूरे गाउं में उसकी धाक है हर दिन अपने दिये लोंस पे ब्याज लेने भरतपूर मारकेट आता है वहीं हमें चुप चाब इसे उठाना होगा अपनी गाड़ियों पे लोकल नमबर प्लेट लगवाओ सुबह के टाइम काफी भीड़ रहेगी उसे अरेस्ट करते समय अगर भीड़ी कटी हो गई या उसे शक हो गया तो अपरेशन फेल हो जाएगा जब भी उसे पकड़ेंगे किसे को कानो कान खबर नहीं लगेगी प्लान वर्क आउट कर लिया है फेल होने का कोई चांस ही नहीं है अरम सी पहुंच गे दो मिनिट का टाइम है लोगों को हवा लाके उससे पहले उसी लेके हवा हो जाएगे क्या सिर्फ दो मिनिट दो गंडे तक उसे हाथ ने लेका पाएंगे बहुत कॉन्फिटेंस है दर्वासा चुक्या तब तक उसे उठा चुक्य होंगे ना उठा पाए तो यहां से लोट जाएंगे मेरा पिंड छूटी जाएगा आपसे एक नहीं चार बार जाओंगा मुक्रोगत नहीं आज घर जाओंगा मुक्ते मिल जाएगी बधू दोड़ता वहा रहा है चोर चोर चिलाते हो इसके पीछे बागो उके सार, दोड़ जाओंगे चोर, हे चोर, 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 मेरा समां चूरी करके हज़ आए चोर फग्लो इसे पग्लो सत्या, पड़ी मारो इसे, मारो विकी, मुव अरक क्या हो रहा हुदर चंदू पड़ी पड़र क्यां प्पोन जाले दार्बूस के मुझे वो दो जलोज़़ो मत्य। हटो जांटू झीम Θेश्च मोख़ो हमें एकार इसिर कऄ ड़ीडो 210 । जल्ली जल हुआ क्यों में दो कर दोस्तों करंद कैल कि dirt आज के बाद जो भी कहोगे मानूगा साब, बस फिर से भागने के लिए मत कहई दा सर जी हरम सिंग के लिए चिन्ने का ट्रांजिट वारंटी शुकर बादा हरम सिंग की गरफतारी के साथी हत्या करने माले को ख्या दकैतों की पकड़ने की दस साल की कोशिश आज एक मुकाम पे पहुची है, देस्पी थीरन की अबूद पूर्व काम्यावी के लिए कई स्टेट के सीनिय पूलिस आफिसर्स ने उन्हें बधाई दी है, देस्पी थीरन ने भरोसा दिलाया है कि गरोव के लीडर को बहुत जल्द ही पकड़ लिया जा इसका मतलब यह है की समझ गया, हर सेंटेंस का यह की मतलब है, I am innocent कपड़े उतार इसके, खटमल अंदर जाएगा ना तो तोते की तरह पाटार पाटार आवाज निकलेगी इसके खटमल किसलिए? जैसे ही गर्मी बढ़ेगी ना, खटमल नावी में छेदगर के निकलने की कोशिश करेगा इस दर्द में आदमी मौत की काम ना करने लग है मत बेगुना हो साब जी इसे कैसे तोड़े हैं सार? सार, बड़ावट हीट है सार, बेगुना हों बेगुना हों की रट लगा रखिया है सार, सार, सार बनने सिंग और उसके गयंग के बारे में नहीं बताया, तो ये छेद पैंट की बजाय तेरे भीजे में बनेगा अभी भी तेरे पास वक्त है तू बोल दे, वरना मार आ जायेगा साच सच बता दे पंद्रा दिनों तक उस अधेड को हमने टॉर्चर किया लेकिन वो नहीं टूटा हैरानी की बात है उनकी सेंशक्ति की सीमा अपनी बिरादरी के प्रतिया टूट वफादारी उसके आगे हम बिलकुल ऐसा हाय हो गए कोई रास्ता नहीं बचा सिवाए रिमांट पीरियड बढ़ाने के थोड़ी भी शरम नहीं आती एक बुजूर्ग को उठा लाए उस पे खून और डकेती का इलजाम लगा दिया अगली बार कोई ठोस सबूत नहीं लाए तुझे एखना रिमांट एक्षेन नहीं करूँगा इनकी फीस देदो शुक्रिया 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 इनकी बिल जल्दी कर बाता अच्छा अगर मैं सब ठीक है ना वो गैंग इस देश की किस कोने में है इसका सिर्फ आइडिया ही लगा सकते हैं वो विटनेस नहीं है यानि पकड़ लिया तो उसे तुरंट छोड़ना पड़ेगा हरम सिंग को बेल मिलते ही ये केस क्लोज हो जाएगा सूपब सब हमें एक और यूमन राइट्स का समन है तुमने हरम सिंग को टॉर्चर किया है ये उसकी कंप्लीन है क्या क्या दावे किये थे इसी वक्त आपरेशन को डिसमेस कर दो उनसे यहां नहीं आने के लिए कंप्रमाइज कर लो उनमें से दोग को अरेस्ट कर लो प्रेस रिलीस में जन्ता को बताओ कि MLA के किलर्स पकड़ लिए गये हैं केस क्लोज ओके सर I'll do it ये लो सर थोड़े दिन और क्या रहे धीराद गुटने टेक दिये बदाई हो सच पर आपरेशन बंद कर रहे हैं सर हां हराम से स्टेट्मेंट ले लो कि उसे मारा नहीं हैं हम कंप्रमाइज करेंगे सर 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 बात अशकरो थैंक यू सर थैंक यू सर जी मैं पंडित बोल रहा हूँ मुझे ख़वर मिली आप सुला करने वाले हो इस वक्त कहां पर रहे हैं दिल्ली जा रहा हूँ बोलो आप यहां आ सकते हैं सर एक काम की इंफोर्मेशन देनी आपको कहा नहीं कल बताऊंगा रूल्स फॉलो किये बिना एक गॉर्मेंट आफिसर को कैसे अरस्ट कर सकते हो कानौन की कोई परवा है कि नहीं है ऐसी हरकत कैसे कर सकते हैं इनिसन्स को फसाना पुलीस के लिए आम बात हो गई है इस फाइल को पढ़ लीजिए उसके बाद फैसला सुनाईगी नजीज अपनी टीम को रूपवास चेक पोस आने के लिए को किसा आज किसा खत्म करेंगे हलो पाच्चे लोगों की टीम लेकी रूपवास चेक पोस पर पहुचो सर का ओडर है जल्दी करो समझे सत्या कल जब हम हराम सिंग को कोट लेकर जाएंगे तो सार कुछ करपड हुई तो इससे जादा क्या होगा जो होगा परवा नहीं मैं समाल लोगा मदरास पुलीस यहां समझोते खातर आ रहे हो है तो लोगा तम समर्पन कर लो केस बंद हो जागा सरो मुतर पंडिक जब हराम सिंग को पेल दिलाने ले जाओ कोट सही दो अक्यूस को रिमांट परे ले ले ना ओके सार ओवा हूँ जबाए उना सरु बढ़े लोगार केस कम्रमाइस पे खतम होगा मैंने कभी सोचा नहीं था जब अब यही सही यहां एक मशूर पान वाला है खाली पेट खाने से भूख अच्छी लगती है चलाओ खाते हैं स्पेशल पान रेडी है मदरास की पुलिस यहां समझोते वास्ते आ रही है पान पान रही है स्पेशल पान रही है स्पेशल पानीसिंग स्भाइभ अब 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 आूस्एजर थ olm शुझे, हैं इलए रही प्रम कोर दसे सरे धो? इद्रोद कसल कर दो! जढ़े खायो भूझें, दिल्षा को फार को कर दो! अका कड है? भूद्य शॉथॹ, शुबयने डर्न बसे में के लिए? भूद भूद जाओं है? भूदेछ ऐता सिरुदेछ, साम ना! आप का कर रहे है जरू सार पेना पकाटी आप आप आजाए पच्छांदी आजिए सार आगे आया ना आपलो क्षांत्र है आपलो क्षांत्र है सार नदेन क्षाओ सार ड्राइवर को गंपाइंट पे रखाए सार बस रोकने नहीं दे रहा है अगर उसमें कोली चला दी तो बस पलट जाएगी सार आया ना बस उलट गई तो सब लोग वरेंगे तू उसका जिमतार होगा तेरी तू सार पॉली चेकर सथा है पुचाओगा पुचाओगा पस देखे अब पुचाओगा अपधोगा पैट चाहिए पैट चाहिए आपलोग उसकाओगा उसकाओगा पुर दोगो जब बशाबे। अन्दीज दोनों पसादों एक को पचलेंगे कर आख जूँत! आख जाओंगा पैए! जोड़ा मुठा उर्णा थाठ नीचा आजाएगा अगर मट या तो पकाद मँठको नहीं पोगाएंगे! जढ़ादा जादाने! परकादी पहुगा! जाए पहुगा! जाए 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 ज़राए? पोड़ जोड़ो! बार जाओका पहे! सार आगे गाडी आ रही है? क्या जरे? समने से गाडी आ रही है? जी पस्तो राइट गुवाने का बोलो! जाइबर काडी राइट में दो! जाए जरो! घर… सार नाशी चूट्रणीय है! सार मेरा हाँ पिषर राइढ उन्ये जं्दा मेज्यागत उड़ना सार आँ ना अन्समेलनी डूबनारी सार मेरा थमाए रच्मांगत्षोटनानिया सार मेरा च्भाए रच्माड tenth़़ना आगे दो, हगे दो! उब आज आज आज़ाओ! अट इंष आज़ाओ! इसे अब लाउड़ता हूँ साफ मैं बगड़ता हूँ, छोड़ी दो आप लाउड़ता हुछ मैं बगड़ता हुछ इसे इप्र अठाओ! अब बंदास छोड़ कि अज़े को जो बाव करदो साथ, मने माफ करदो, मैं सरंडर करता हूं साथ, मने माफ करदो, मने अन बट बारे साथ, मार सैन भी उती मारे से, जो कोगी का तेंगो तयार हु साथ visto हो हो ! याँ ! का lin Stevens, पाट स objective करा! भा खे प्सिकत! सο करें दद cabo ! वाँ .... सुर ! हुँ इडास। हुँ हुँ सब्सक्राइब समझाओते के लिए अभी तक पोचे क्यो नही वो कंप्रोमेस के लिए पूछने क्या बोलनुमाइ कह देता हूं कि अड़ेडी कर चुक हैं पुलिस ने बंदे सिंग को पकड़ लिया नहीं होसकता अरोल यहां से लेख प्लो चाल बतार तर निशा अब अभी बताता हूं जूर बोलता है तुने मुझे बतार माना रुक बताता हूं जूरूगा मुझे बतार बादा हूं इसने तुम सब के पथर भैके है हां सच है रोज का किस्टा हो गया। मैं बेगुना हो साब जी साब जी मैं बेगुना हो साब जी बन्ने सिंग अपना मूह नी खोलेगा जल्दी उसकी बेल करवा दूंगा आप चिंता मत कीजिए गणा शातिर है जुण जुण के सब को पकड़ा कोई तो भेदी है जो लंका को ढारियों है पता लगा हो जी भाई साब जैसे पता लगे कुरुष शिखर पाहड पर आजना मैं वहां मिल जाओंगा पापा आप घर कब आएंगे पापा को ज़रूरी काम है बिटा मैं मैं बाद में फोन करता हूं सर टॉर्चर की तैयारी हो गई इस बार टॉर्चर नहीं करेंगे क्यों सर अराम सिंग्याद मैं बेगुना हूं मुझे कुछ नहीं पता उसके दिमाग के साथ खेलते हैं धाइनमो सर चड़ो जानेद गेम में अच्छे बनोगे या बुरे डेफिनेटली बुरा बनुगा स क्या चल रहा है अराम सिंगी खाना काया आए कालिया साब जी तुमारे गैंग में पड़े लोग है थालिए मैं यहां बड़े लोग भी है बाइदि मैंटरिक पास्वा जी गाव में बड़े इस्साता है वाट न्यूस मस्त चल रहा है हम बिचारे को हरोईस्ट की इस्क्र ह यहाँ वही मसारा डालना हाँ Haram Singh तुमारे खिलाफ सरकारे कावा बनने के लिए तैयार हो गया है उसके बयान पर ही तुम्हे अरेस्ट किया है यगेन नहीं हो रहना है यह सेवर उसी को दिये दिया ना देख लो में में कुराव सार यह से बोला तो ठॉक जालूँगा रिलाक्स, Satya मुझे तुमसे सर्फ एक सवाल का जवाब चाहिए 1996 के बाद तुम लोग चार साल तक Tamil Nadu क्यो नहीं आए इनाम दूँगा साथ में यह जेवर भी वरना Satya तुम लोग आखिर चार साल से Tamil Nadu क्यो नहीं आए सच-सच बताओ वरना इनकाउंटर कर देंगे नहीं साहब साहब आकर आसे डकाइदी करके भागे सिकंद्रा चेक पोस्ट पर पूलीस से मुट भेड़ोई साहब गोलिया चली सिकंद्रा चेक पोस्ट पर आरेस्ट होने के बाद ये लोग फरार हो गये और दूसरी जगों पर जाकर लूट पार्ट शुरू कर दीन होने तरी गैंग का लीडर कौन है बोल जादी बोल गुना कबूल कर लिया से अपनी टीम सिकंद्रा बाद बजो इसके अरेस्ट की फाइल निकलवाओ उसमें सब कुछ मिल जाएगा बनने तू कब अरेस्ट हुआ सरकारी कवाँ बन के सब लिक आला वो कब बना बनने तो बस एक फिल्मी खबर लिखे थी फिल्मी खबर? हाँ थोड़ा पढ़ले, थोड़ा पढ़ले अरे उमर भर सम्झाता राप थाले तो मैं पर तू अनपढ़गावारी रह गया, मरवाड़ा ना ज.. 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 क्या किया ये? मैं बेगुना हूँ साब सिकंद्रा चेक्ट पोस्ट पेरिस्ट सभी गैंग मेंबर्स की लिस्ट हासिल की अक्यूस्ट वान, ओमवीर सिंग और ओमा, गैंग लीडर हरियाना तेरर ट्रक्स का मालेक टैवल एजेंसी चलाता है गुट्स को एक स्टेट से दूसरे स्टेट ले जाते समें डकैती डालता है A2, खली, दर्वाजा तोडने वाला, हरियाना A3, बोहरा, रूट एक्सपर्ट, यूपी A4, बनने सिंग, लॉक खुलने वाला, राजस्थान A5, हराम सिंग, और्गनाईजर, राजस्थान A6, ताराचंद, वेपन एक्सपर्ट, यूपी A7, मुबीन, वेपन हैंदलिंग, MP A8, खुलाम, ड्राइवर, महराश्टर A9, रुकेश सिंग, ड्राइवर, पंजाब A10, जंकूरी, ओमा की बहन, जासूस, राजस्थान A11, एंथो, स्पाई, राजस्थान A12, मागीलाल, खबरी, हरियाना A13, गुब्डु मल सिंग, स्नैचर, हरियाना A14, हीना, ओमा की तीसरी पत्नी, काम लूट का माल बिकवाना, राजस्थान A15, खड़क सिंग, स्नैचर, हरियाना A16, राजी सिंग, ओमा का साला स्कूल टीचर था, अब माल ठिकाने लगाता है, पंजाब A17, तोला, स्नैचर, एंपी, इन सब के फिंगर प्रिंट्स, लूट की फाइल से मैच हो चुके हैं Good work, बहुँ बढ़िया, मज़ा आगया, सब को लाइन पर लगा दिया उच्यार रहिएका सर, शाखवने पर भाग जाएंगे, बहुत कड़िब है सर आगो, पंडित की इंफरमेशन, रूकेश चत्राला रोड से भाग रहा है Okay, okay What's up? What's up? What's up? Arach, go ahead, quickly. Police are back! What's up? What's up? What's up? What's up? Why are you running the car? Don't go out to the car. Notch से डगाती डलने, साउथ क्यों आते हो? बोलना! यूपी में एंकाउंटर्स हो रहे थे सर, और हमारे लीडर ने साउथ की दरफ रुक किया था सर आगे बोल! यूपी में गोली मार देते, और आपकी पुलिस गन नहीं लगती, पर हमारे पास है, और… बोलता रहे! और वहां की औरते खुब सोने के जेवर पहनती थी, इससे, इससे हमको अंदाजा लग जाता था, कि घर में कितना सोना होगा सर मुझे पता था, अपनी लुगाई को जेवर पहनने सो रोकता था, वरना एक दिन मारी जाती, ये तो होना ही था सर जी हमारे लगातार अरेस्क्स करने से, ओमा ने वो किया, जिसकी उमीद नहीं थी जिस-जिस पे खबरी होने का शक था, वो कबर खोद दी हमारा मेल इंफॉर्मर पंड़ा है, मरने के डर से, शहर छोड़ कर भाग गया, ओमा की तरह और भी गैंग्स हैं, तमिलनाडू पुलिस का खौफ जगाने के लिए, कुछ ठोस कदम उठाने पड़े हमारे लगातार इंकाउंटर्स के बाद, ओमा चुपने की जगे बदलता रहा यह रखो, हुमन राइट्स और कोर्ट में कम्प्लेन करो, टॉर्चर कर रहा है, मांगी लाल किदर वागा यह रहा है, चोड़ चोड़ अचिन नहीं निगलो सिर्ण चिन नहीं निगलो चोड़ सभी स्टेट्स की पुलिस हमारी मदद करने लगी, उन सब की मदद से ओमा गैंग से लूट का स्यादातर माल बरामत कर लिया गया बोल किदर है, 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 बोल क करने का मन करता जब ऐसा लगता उनके चहरे सामने आते जो मर चुके थे प्रिया के साथ गुजरे हसीन लम्हियाद आते हमारी तरहे औरों की हस्ती खेलती जिंदगी भी उचड़ गई थी सिर्फ उस ओमवीर के कारण ओमा तु जहां भी छुपा है धूंड निकालोंगा तुझे भाइसाब मदरास पुलिस ने छे लोगों को धर्दबोचा है और दो का इंकाउंटर भी कर दिया आठ रक सीज कर दिये कोई तो है जो पुलिस को ये सारी बाते बता रहा है बाई साब अपने तो आदमी भी हैं पुलिस में कौन हो सकता है बोरा हम भागते पहर रहे हैं पर वो जानव करने का इंतसार कर रहे हैं वक्ता हो गया है कुछ कर गुजरने का इस शिकार ही है हम शिकार ना बढ़ेंगे उन पुलिस वड़ों को सबक सिखाएंगे खबर पहला दो कि मैं हमीरा रेल्वे स्टेशन से भागने वाला हूँ और कल के बाद उनकी लाशन नहीं मिलेंगी उनके टुकड़ करके अरावली के चीड़ों को खिलाओंगा आज के बाद पुलिस के इमत नहीं होनी चाहिए कि मारी तरफ वांख भी उठा के देख सके ठीक है भाई सब डियस पी को बताओ कि ओमवीर हमीरा रेल्वे स्टेशन से भागने वाला है हालो सर हलो बेटा काईए अंकल उसकी कंडिशन बहुत सीरियस है सरजरी करनी होगी मैं क्या करूँ मुझे बहुत घबराट हो रही है बेटा तुम प्लीज यहां आ जाओ वो फैसले की खड़ी थी प्रिया के पास पहुंचूँ या ओमवीर को पकड़ने जाओ फैसला जाहिर था मेरी प्रिया मेरा इंतजार कर रही होगी है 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 फोली है कि अटेर सक्वावर आ कि अटेर ुपघ स्वाटय रें टेकन सरावी कि क्यों कि तक नहीं आया स्टार neuen कंशिटट कर जाने देतार मातक्य करफिस है देखना थाइला को फाने लिए है ओम भीर अब तक नहीं आया सर बॉइस एलर्ट ट्रेन आ रहे है उतरने चड़ने वाले पैसंजर्स को चेक करो ओके सर अजय को अड़ी चड़ चुके हैं सब एक एक बोगी मुचड़ो फास्ट नो ने सी चटकर हैं एओ अजय कर दो चाहरा है अजय कटे गुषियो जा रहे हो यहारे को बड़ी जल्दी पड़ी है पर लो आप में पर में आपना पर लागी है अजय को बड़ी बड़ी जा रहे हैं नजीर थीक जच किया शर अखरी दबब्य तक चाहन मारा रहां रांग इंफ्मेशन अगले स्टेशन पोटरें गए कर दो कर दो अघ्या है यह भाइए जेल खिट रहा है अधर क्यों परिशान करते यह कि ट्रेन बीच रास्ते में रुक्ञढ़े कुछ लोग लास्च टिपे में चड़ रहा है अलड हम चेकरते हैं सर्च चलो चलो चल्दी करो चल्दी रजीर चेक करो, कॉल लोगे ये ओके सार, हम वही जा रहे है ट्रेन निकार रहे है, चदि आजा रजीर ट्रेन स्पीड पकड़ रहे है, मैं बीच के टबे में चड़ रहा हूँ, तुम हाँ पहुचो ओके सार तो टिपें दूरू, उसे होल्ड करके रहा हूँ चॉप चॉप yeah side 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 inside side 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 factor कोशिछ कर रहारे की side और भी जलारी है पयाँ डूप नट्रेज़ पोरेत मोचो हुआ रह, हुआ अज रह, हुआ हुआ ए मयदूो準 हुआ ए ए घ vrij हुआ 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 हा हा सर पास में गाउं है उस गाउं में सिफ गडेरीय ही रहते हैं सा उसके आगे बंजर भूमी और पहाण हैं सा कितरा दूर हैं से ड़क्रियो मिकर बॉइस लड़ी तो मूव हां वो जादा दूर नहीं गयोंगे हम उने पकड़ सकते हैं चलो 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 सब लोग अलाट रहना कीप सरचिंग यस सर चलो भई और कितना दूर है भईया दो किलो मेंटर है ओ भईया तो चल चुके अभी और कितने किलो मेंटर किलो मेंटर तो का मतलब यहां बीस होता है क्या लगता है गणित से इसका कोई लेना देना नहीं अब यह और कितना चलना बढ़ेगा कितने दूर है साब ज्यादा दूर नहीं है दो किलो मेंटर है चलो अरब आपर है मर गया आप अँडसी अँडसी अढ़ेगे चलो अचलों अजर गगेगा कि अवड़े अठट से अश्यच था मियाद़ अजर चलों कहा हो दिख रहा है जल्दी आओ आरा हो कहा है चले शरू चल्दी करो काफी परेशान लग रहे हैं टीम को यहां लाके गलती तो नहीं कि कुछ अन्होनी न हो जाए सोच के टर लग रहे हैं चलो जगे तो देख लेते हैं गाव के एंट्री एक्जिट पॉइंट्स नोट कर लेना यह सर यह किसी भूतिया गावं से कम नहीं है सर यह सिर्फ चार गडरियों के परिवार रह रहे हैं उन्हीं में से एक रात के खाने का इंतजाम कर रहा है ओके, हेलो ट्रेना, यह सर प्रेन के मुदाबिक इन्हें गावं तक तो ले आए अब इन पर अड़ेक करके इनका नामों निशान मिटा देंगे अब भी नए, एंतजार करना, शिकारी के लिए पहला सबक है अब में से एक जावं पहला सबसे है कुछ तो है कुछ तो कड़ बढ़ है जंगली भेडिये उनी से सिखाए कब और कैसे शिकार करना है घोड़ों पे जाएंगे और उन पर अचानक पाउडर बॉम से हमला करेंगे तुम बाहर इंतजार करना जो भी भागता हुआ दिखाई दे घोड़ी से उड़ा देना बेडिये कितरा खात लगा के मौत के खाट उतार देना शुजायो जय भवाणी जय भवाणी जय भवाणी क्यों है ठीक से सोई नहीं क्या सोजाओ मेरी कोद में सुकून से सोजाओ जय भवाणी झाल एड़ दूआ जय भवाणी जय भवाणी जय भवाणी जय भवाणी कि दुए कि रिवसे दुए ठारे सुआ भुट मुशनें हूए किखाना के रिवसे अबर बिपार से किरे कि आ खान। हतान कि अविए किछाओ जहा कि आ गुट!! कि आप दूपारे सुम्म्मальная कि मुटलत एंट आद्रेश उम्मं! वुठीजु, दो दीज। जोखए दिधंड, इहार आँ ऌिया माँ फुठीज। दीज। कॉठीज बेड कि मुर्गून गवालों कंदरिक। रणे की शरूत ते है २के भास लोकल कंसे अजनेज। गोली 20itely कि जातीया 10 feet in दूरी से चाल लेतीया और आज बड़ियों जो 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 हुआ हगा है सार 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 अपको बताए ने तो यह मारते के सर सर यह तो गुरिल्ला वाट टेक्टिक है शिकारी बेडिये सत्या कमिन उन्होंने मदर को माल दारा सर ये लोग भेडियों के शिकार पनाली यूज कर रहे हैं इस बात का फाइदा उठाना होगा क्या करना होगा तुम्हें वहाँ एक टावर दिख रहा है हाँ सर वहाँ पोचे रहा है सर डौड़ के दो आर के जाना भाँ पोचे लोगाँ जाना भाँ सर वाँ कुंस एयन खेंटेवाँ सर कले विगी सर को बढे ये सर राइट के और बढगो सर हमको बता है सर मेड़ दवाओ हमाँ हमाँ पुला उसने बी हमाँ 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 बुरा बुरा यह सब के हो गए हमारे आदमे कहा है वह कहा मरगा सब शिट बॉइस ओमा को स्पॉर्ट कर लिया है वह में यह सामने है सब नौर्थ इस टॉर्णल की दरफ जाओ चाड़ दरफ से गेड़ो कैफल यह अग सर अव मेरे छुबड़े में आग लागा दिये सर दुए में कुछ दिखाई नहीं दे रहा है अब क्या करें सर सत्या डूंट लूज इम पीशा करते रहो उसका रास्ता फ्रॉक कर दो उसे जाने मत देना मैं पहुँच रहा हूँ गणे खोड़ा लेकिया आ रहा हूँ जलो वो तोड़ो अलग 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 दिशाओं में जाएंगे सत्या खनी को गोली लेकिये ओमा घोड़े पर भाग रहा है मुझे घोड़ा ला के दो वोड़े ला कि युझे युझे ला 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 हुझे झाओ वोड़े लेव लेवश यह याभ बार वोड़ा हर लगा क्वाराण skilledच defender हिर लगाव sever जस हुरती हो कि इए हेहाई लगी हुआ हुआ तकर je हिर लो Anda never कोilty टम लो टुझ प्राइएं पी जर शुझ लिए जर खी उर खविझ नर कुझ लगा अ यां तुझ यद मेट लुझ लुझ ऑना जरुप कि अहां पिंट faudra कि अर्ञ कि अर्ञ कि एप दिक अर्ञ अर्ञ आँ रह आक कि आप अर्ञ आप मैं हुआ ठुण ुए ऑपिध हर बहुर्ज करो हर द Kennए M अ are yeah अख लुण लुण। कर दो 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 पहुआ रहाँ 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 सार सुरू तो डिस्टर्बू सार आपसे मिलना चाहता हूं सर प्रीज सर संडे को थेंक्यो सर दो महिने से चेर बदलने के लिए क्या रहूँ अप्लिकेशन डाल दिया सर इतना बड़ा केस सॉल्व किया फिर ये डमी पोस्ट किसली है डिपार्टमेंट के प्रती इमानदारी दिखाऊंगा ऐसे ही नाम मिलते रहेंगे ऐसे कई रिवार्ट्स ले चुका हूँ हाईवेज बदल चुके हैं पुलीस में टेकनलोजी भी इंप्रूव हो गई है पर इस केस की बात करूँ तो जो सम्मान वी आईपीस को मिला एक आम नागरिक को भी मिलता तो बहुत सी जाने बच जाती है क्या डिपार्टमेंट की गलती थी या फिर उसे चलाने वाले नेताओं की या फिर ऐसे नेताओं को चुनने वाली पबलिक की ये बहस तो अनंत है जब तक जवाब न मिले जुर्म निर्दोशों की हत्याएं होती रहेंगी देनुसन पीपल विल टाए अगेन एन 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 फोरेवर सर शत्या हे हे स्मॉल लाइं कितने बड़ी हो गई हो अंदर आओ ना इट्सो के सर बस आप से मिलकर सेल्यूट करना चाता था यह रियली ग्रेट सर यह फिल्म उन सभी इमानदार आफिसर्स को समरपित है जिन्होंने हमारे लिए निस्वारत भाव से कुर्बानिया थी मैं उन्हें सेल्यूट करता हूँ पूरे भारत में उनके खिलाफ केसिस थे लेकिन तमिलनाडो पोलिस ने ओमा गैंग के 13 वहशी गैंग मेंबर्स को अरेस्ट किया और दो को एंडकाउंटर में मार किराया 1995 से 2005 तक ऐसे 45 डकैती के केसेज हुए जिनमें 14 निर्दोष वैक्तियों की जाने गई और बासक्त लोग उम्र भर के लिए अपायज होकर सामान जीवन जीने से महरूम हो गए इसे एक रेयर केस मानकर जजज ने चार को फांसी की सजा सुनाई और बाकी अक्यूस्ट को उम्र कैद की कठोर सजा सुनाई गए उनकी अपील के बाद कोर्ट में भांसी की सजा को उम्र कैद में तबदिल कर दिया मुखिया आरोपी ओमवीर उर्फ ओमा की जेल में ही मौत हो गई और उसकी मौत की इंक्वारी आज तक चल रही है इस केस को स्वाल करने वाले आफिसर्स को ना तो कोई प्रशंसा मिली ना कोई आवार्ड मिला और ना ही कोई प्रमोशन है